कल रात से ही मेरे घर में बहुत ही अजीब अजीब चीजें हुई थी, मानो कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटी चल रही हो। बहुत ही अजीब लग रहा था। पहले तो मुझे लगा मेरा वहम होगा, बट मेरा कोई वहम नहीं था। मेरी दादी बताती थी मेरा घर जो है वो पिछले 300 साल पुराना किला है। और कल जब मैं वीडियो शूट कर रहा था तो मानो मुझे ऐसा लग रहा था कोई मुझे बुला रहा है मेरा नाम लेके, बोल रहा था Foodie Ankit, Foodie Ankit. तो मैं सोचा कि मेरा वहम है। फिर अचानक से मुझे ऐसा लगा मेरे शरीर में कोई प्रवेश कर रहा है। और कल रात को दो बजे ठीक मेरे घर वाला कुत्ता भौंकने लगता है हवा में ही, मानो ऐसा लग रहा है जैसे उसने कुछ बहुत बड़ा कुछ देख लिया है। कल रात को मैं इतना ज्यादा डर गया था तो मैं जाके तुरंत सो गया। सुबह उठते ही मैं दादी के पास गया, दादी को जाके बोला दादी मेरे साथ कल बहुत अजीब अजीब चीजें हो रही थी। तो मेरी दादी बोली क्या तूने चीज़ केक बनाया था? तो मैं बोला हाँ। तो बोली अरे भूतनी को सबसे ज्यादा चीज़ केक पसंद है। आज मैं बनाने वाला हूँ खट मिट्टी। जब हम लोग बचपन में स्कूल जाते थे तो मेरी दादी टिफिन में खट मिट्टी देती थी। ये कच्चे आम का बनता है। तो मेरा मैंगो चैलेंज चल रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना आज इसे बनाया जाए। तो कल मैं ट्यूशन से जब आ रहा था तो मुझे गिरे हुए आम मिले। एक आम था तो मैंने ऊपर देखा तो आम का पूरा बड़ा सा पेड़ था, उसमें काफी आम लटके हुए थे। तो हम मैंने दो तीन पत्थर उठाया और मारा, आम तोड़ा। तब तक ले एक अंकल देख लिया। अंकल देख के मेरे पीछे दौड़े थे तो मैं दौड़ते हुए घर आया और मैं दादी को बोला दादी देखिए मैं क्या लेके आया हूँ। तो मेरी दादी बोली कि अरे वाह कच्चा आम, तो बोले क्या करेगा इसका? तो मैं बोला दादी आप जो खटमिट्टी बनाते हैं ना वो बनाइए। तो मैं मेरी दादी बोली कि देखो अब मैं तो नहीं बना सकती हूँ, एक काम करो मैं तुमको बताती हूँ कैसे कैसे बनाना, वो जाके तुम बनाना। तो मैं बनाया और ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनाना क्या बताऊँ। चलो आज आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आप लोग खटमिट्टी को क्या बोलते हो। बाय the way आज का शाउट आउट जाता है जेंडरेट गेमिंग को। आज दोपहर को जब मैं बैठा था अपनी दादी के साथ तो बगल से एक आइसक्रीम वाले अंकल जा रहे थे, बोल रहे थे आइसक्रीम ले लो, आइसक्रीम ले लो। तो मेरी दादी सुन ली और बोलती है अंकित जा जा आइसक्रीम वाला है, जाके दो ठो आइसक्रीम लेना, एक तो तुम खाना एक तो हम खाएंगे। हम बोले अरे दादी थोड़ा उम्र का तो लिहाज करिए। तो मैं बोली कि ज्यादा देर उम्र का टेंशन मत ले, जाके आइसक्रीम ले आता हूँ। बोले दादी नहीं आपको डॉक्टर मना किया है और आपको अभी तुरंत सर्दी जुकाम हुआ था। तो मेरी दादी बोली कि एक काम कर तो तुम ही बना दे। तो मैं बोला कि ये मस्त आइडिया दादी, अभी मैं एक सब्सक्राइबर भी कमेंट करके बोले थे मैंगो आइसक्रीम बनाने के लिए। तो मैं किचन में गया, अब आप जानते हो कि मेरी दादी कितनी बड़ी फूडी है, तो मुझे आइसक्रीम तो बनाना ही था। और मैं आइसक्रीम बनाया और मेरी दादी बोलती है कि कितना देर कर रहा। तो मैं बोला दादी एक दिन तो लगेगा ही जमने में। तो दूसरा दिन तक मेरी दादी बिना खाए पिए वेट करी थी आइसक्रीम खाने के लिए। फिर दो दिन के बाद मेरी दादी आइसक्रीम खाई। गाइस मेरे यूट्यूब पे रीच रुक गई थी तो मैं एक बाबा के पास गया था जिनको मैं बहुत मानता हूँ। मैंने बाबा को जाके बोला कि बाबा मेरे यूट्यूब पे रीच रुक गई है और टू मिलियन कब होंगे बताइए ना। तो बाबा ने बोला कि एक रुकावट आ रही है। तो मैंने पूछा एक कौन सा रुकावट? तो उन्होंने बोला कि मैंगो आइसक्रीम बनाओ और जाकर गरीबों में बांट। मैं बोला ठीक है बाबा, आप जैसा बोलोगे मैं वैसा करूंगा। बाबा जी ने कहा कि मुझे शाउट आउट भी दे देना। तो मैं बोला ठीक है बाबा मैं वो भी कर दूंगा। तो मैंने बहुत सारे क्वांटिटी में आइस मैंगो आइसक्रीम बनाया। फिर सोचा कि चलो गरीब में बांट देता हूँ। फिर मुझे याद आया कि अरे मुझसे बड़ा गरीब कौन है, तो मैं थोड़ा सा मैंगो आइसक्रीम खाता हूँ और बाकी सारे गरीबों में बांटने जाता हूँ। आज का शाउट आउट जाता है महक शेमवाल को। अरे जा बाबा देख के से क्या बोलेंगे?
गद्दारी करबे तोरी बहन की।
कल मेरे घर में सिर्फ़ तीन लोग बचे थे, मैं, मेरी बुआ, मेरी दादी। मेरी दादी को ब्रेड खाना था, मेरी बुआ को चीज़ खाना था और मेरा चल रहा था मैंगो चैलेंज। मैं सोचा अब क्या बनाऊँ जो तीनों को ही खा ले। फिर मेरे दिमाग में आइडिया क्यों ना मैंगो पिज्जा बनाया जाए। मैंगो पिज्जा में ब्रेड भी लगेगा, चीज़ भी लगेगा और मेरा मैंगो हो जाएगा। सबसे पहले हम अपने ब्रेड को लेंगे और उसमें बटर लगा के दो मिनट के लिए माइक्रोवेव कर देंगे। के बाद हम ऊपर से डालेंगे मैंगो श्रीखंड। अब भाई मैंगो चैलेंज चल रहा है तो ऊपर से मैंगो डालना तो बनता है, तो मैंगो को कट करके उसमें मैंगो डाल देंगे। अब मैंगो को अच्छे से स्प्रेड करके ऊपर से डालेंगे चीज़। मेरी बुआ बोली चीज़ नहीं डालोगे तो मैं गुस्सा हो जाऊँगी। के बाद इसे माइक्रोवेव करेंगे दो मिनट के लिए और और ये हमारा पिज्जा रेडी है। अरे अभी रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? चीज़ पूल तो देखते जाओ मेरे पिज्जा का।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
गाइज अगर टेस्ट की बात करें तो टेस्ट बहुत अच्छा था, आप अपने घर पे भी बना सकते हो। आज का शाउट आउट निर्मला जी को जाता है। मेरे घर के पास एक गोलगप्पे वाले भैया है जो सात तरह के पानी वाले गोलगप्पे देते हैं और उनका हर संडे गोलगप्पा का फ्लेवर चेंज होता है। तो कल मैं अपना दोस्त अक्षय के साथ गया था तो एक फ्लेवर न्यू लाए थे, वो था मैंगो का। तो हम लोग दोनों खाए तो अक्षय बोलता है कि तेरा तो मैंगो चैलेंज चल रहा है ना, तो ये मैंगो वाला गोलगप्पा क्यों नहीं बनाता है? मैंने उसको बोला अरे वाह ये तो बहुत सही आइडिया, चल मैं इसको आज ही बनाता हूँ। फिर उसके बाद हम लोग दोनों बीस बीस रुपए का गोलगप्पा खाए। फिर जब पैसे देने की बारी आई तो अक्षय बोलता है कि चल भाई तू पैसे दे दे, नेक्स्ट टाइम जब भी हम लोग कुछ खाएँगे तो मैं पैसे दे दूँगा। तो मैं उसको बोला ना देख तेरे ये चिंदीगिरी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता है, अब ये सब छोड़, ये देख ये है रूटर है, इससे तू आराम से पैसे कमा सकता है अपने पॉकेट खर्च के लिए। इसमें कम कॉइन्स में भी बहुत ज्यादा पैसे मिलते हैं। देख मैंने अभी तुरंत चौबीस रुपए का रिडीम लगाया और मुझे तुरंत पेटीएम में रिसीव भी हो गया। मैंने कमेंट में डाउनलोड लिंक डाल दिया, अगर वहां से डाउनलोड करोगे तो आपको 240 कॉइन इजिली मिल जाएगा। आज मेरे दादाजी मुझे बुला के बोलते हैं कि अंकित अब वो फ्रूटी नहीं मिलता क्या जो पहले बीस बीस रुपए का तू लाया करता था? मैं बोलता हूँ मिलता है दादाजी, आपको पीना है क्या? तो मेरे दादाजी बोले हाँ आज बहुत मन कर रहा है फ्रूटी पीने का, तू फ्रूटी जाके ले आ। तो मैं दुकान गया, देखा दुकान में फ्रूटी नहीं मिल रही। तो मैं घर आके बोला कि दादाजी फ्रूटी तो नहीं मिली, लेकिन आप टेंशन मत लो, मैं घर में बना देता हूँ। तो ये सुन के मेरी दादी बोलती कि नहीं नहीं मत बनाओ ये सब, इसमें कितना ज़्यादा चीनी लगता है और चीनी की वजह से शरीर में कितनी सारी बीमारियाँ हो रही है। तो मैं बोला कि दादाजी टेंशन मत लो, आज मैं यूज़ कर रहा हूँ नेचर लैब का शुद्ध देसी खांड जो कि ऑर्गेनिकली प्रोसेस्ड है और हंड्रेड परसेंट केमिकल फ्री है। उसके बाद हम सबने फ्रूटी पिया और मेरे दादाजी को भी बहुत पसंद आई।